आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given in the following figure optical instruments are placed inside box A and B. Which of the following option correct for this? यहाँ पे देखो बॉक्स ए और बॉक्स बी के अंदर optical इंस्ट्रूमेंट रखे गए हैं। हमें ये बताना था, आइडेंटिफाई करना था कौन से ऑप्शन सही है। ऑप्शंस में पूछ रहा है कि ए और बी के अंदर बेसिकली उन डिवाइस के नाम बताओ, उस optical इंस्ट्रूमेंट के नाम बताओ। तो यहाँ पे देखो बॉक्स ए पे दो लाइटें आके गिरी, parallel light. After the reflection देखो लाइट दूसरे मीडियम में भी गई है और देखो दोनों लाइटें क्या हो रही है, डाइवर्ज हो रही है। एक लाइट एक दूसरे से दूर की तरफ जा रही है, इस तरह से देखो लाइट डाइवर्ज हो रही है। क्लियर। इसी तरह से जो हमारे पास बॉक्स बी है वहाँ पे देखो दो पैरेलल लाइट आई, आफ्टर द रिफ्लेक्शन लाइट देखो दोनों मीडियम के दूसरी तरफ जा रही है, सॉलिड लाइन है मतलब रियल में जा रही होंगी, देखो ये रियल लाइटें हैं और देखो दोनों एक दूसरे से कन्वर्ज हो रही हैं, तो इसको कहते हैं हम कन्वर्जिंग लाइट। देखो हमारे पास क्या है, कन्वर्जिंग, कन्वर्जिंग लाइट है, ठीक, कन्वर्जिंग लाइट बीम या कुछ भी इसको बोल सकते थे। पहले वाले केस में देखो हमारे पास लाइट डाइवर्ज हो रही है, डाइवर्ज मतलब कि दोनों एक दूसरे से क्या हो रही है, दूर जा रही है। अब ऐसा कौन optical इंस्ट्रूमेंट कर पाता होगा उसके बारे में हमें सोचना था। तो यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। पहले मान लेते हैं इस तरह से हमारे पास एक कॉन्वेक्स लेंस था, इस तरह से हमारे पास देखो एक कॉन्वेक्स लेंस होता है, बीच में पतला होता है, किनारों पर मोटा होता है। इसको कहते हैं हमारे पास देखो कॉन्वेक्स लेंस है, सॉरी कॉन्केव लेंस है, ये कॉन्वेक्स लेंस नहीं है, हमारा क्या है कॉन्केव लेंस। ये हमारा क्या है देखो कॉन्केव लेंस है। क्लियर। अब कॉन्केव लेंस में मान लेते हैं इस तरह से दो पैरेलल लाइटें आके गिरी, इंसिडेंट हुई, तो आपको पता होगा कॉन्केव लेंस को क्या बोला जाता है। हमारे पास देखो ये डाइवर्जिंग लेंस होता है, लाइट दूसरे मीडियम में जाएगी पहली बात तो, और वो क्या होगा डाइवर्ज होगा। देखो इस तरह से लाइट जो बाहर निकलेगी इस लेंस के, वो देखो रियल में डाइवर्ज होगा, ठीक, डाइवर्जिंग रेज हो जाएँगी। तो ये कौन सा होता है कॉन्केव लेंस ऐसा चीज कर पाता है। अगर मैं बात करूँ कॉन्वेक्स लेंस की, कॉन्वेक्स लेंस क्या होता है, देखो बीच में मोटा होता है, किनारों पर क्या होता है हमारा पतला होता है। ये हमारा देखो ये कौन सा लेंस है, इसको कहते हैं हमारे पास देखो ये कॉन्वेक्स लेंस है। क्लियर। इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है कॉन्वेक्स लेंस की, अगर इस पे दो लाइटें आके गिरती हैं, लेट से हमारे पास दो पैरेलल लाइटें आके गिरी, तो ये क्या करता है आफ्टर द रिफ्लेक्शन लाइटों को क्या करता है कन्वर्ज कर देता है। देखो लाइट ऐसे देखो यहाँ से जो बाहर लाइट निकलेगी तो ऐसे कन्वर्ज होंगी, दोनों किसी पॉइंट पे मिलती हुई दिखेंगी। तो ये हमारे पास देखो कन्वर्जिंग रेज होता है, ठीक। कन्वर्ज कौन करता है लाइट को, कॉन्वेक्स लेंस, जिसको कन्वर्जिंग लेंस भी बोला जाता है और कॉन्केव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस भी बोला जाता है। ये तो दो चीजें हो गई। अब बात करते हैं मिरर की। यहाँ पे देखो एक हमारे पास मिरर होता है, दैट इज कॉन्केव मिरर। ये हमारे पास देखो क्या होता है कॉन्केव मिरर। अगर इस पे दो पैरेलल लाइट आके ऐसे गिरती है तो देखो ये कॉन्केव मिरर क्या करेगा। अब यहाँ पे समझना, जिस मीडियम में लाइट आ रही थी उसी मीडियम में लाइट आफ्टर द रिफ्लेक्शन वापस लौट आती है। ये दूसरे मीडियम में मतलब कि इस देखो पीछे की तरफ लाइट जाएगी ही नहीं, क्योंकि रिफ्लेक्टिंग सरफेस वो लाइट उधर नहीं जाने देगा। यहाँ पे देखो लाइट को क्या करेगा, ये कन्वर्ज कर देगा। पैरेलल लाइट होगी तो उसके फोकस से। ये सब हम प्रॉपर्टी पढ़ते हैं, उतना डीप में नहीं जा रहे हैं, बट आप देख पा रहे हैं कि लाइट दूसरी तरफ तो गई ही नहीं, जिस मीडियम में इंसिडेंट हुई उसी मीडियम में लाइट वापस लौट आई है। और क्या होगा देखो ये कन्वर्जिंग होता है। तो ये जो कॉन्केव मिरर होता है ये क्या होता है, ये भी हमारे पास कन्वर्जिंग मिरर होता है। कॉन्केव यहाँ पे देखो ये मिरर है, ठीक, और देखो लाइट दूसरे मीडियम पे तो गई ही नहीं है, दूसरे मीडियम मतलब कि पीछे की तरफ, यहाँ पे लाइट इस मीडियम में तो आई ही नहीं है, इट मीन्स ये हमारा देखो मिरर होगा। और यहाँ पे लाइट को देखो कन्वर्ज करा, जो इंसिडेंट लाइट क्या थी, पैरेलल थी, आफ्टर द रिफ्लेक्शन देखो लाइट ऐसे जा रही है, कन्वर्जिंग हो गई। यहाँ पे एक चीज़ और आपको पढ़नी चाहिए थी, यहाँ पे होना चाहिए था वो हमारे पास कॉन्वेक्स मिरर। ये हमारे पास देखो क्या है, कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है, अगर दो इस तरह से पैरेलल लाइटें आती हैं, ठीक, तो ये क्या करता है, देखो दोनों लाइटों को डाइवर्ज कर देता है। लाइटों को डाइवर्ज करने का मतलब देखो एक लाइट को आफ्टर द रिफ्लेक्शन ऐसे देखो डाइवर्ज कर देगा इस डायरेक्शन में, और दूसरी लाइट को डाइवर्ज कर देगा देखो इस डायरेक्शन में। दोनों लाइटें देखो डाइवर्ज हो रही हैं, लेकिन दूसरे मीडियम में अभी भी लाइट नहीं गई है, ठीक। ये हमारे पास देखो मीडियम टू जो था, यहाँ पे लाइट नहीं गई है। इंसिडेंट लाइट देखो इसी मीडियम में, इंसिडेंट और रिफ्लेक्शन देखो एक ही मीडियम में हो रहे हैं, तो ये हमारा कहलाता है देखो डाइवर्ज हो रही लाइटें, दोनों लाइटें डाइवर्ज हो गई। तो ये कौन सा मिरर होता है हमारे पास, देखो ये होता है हमारे पास कॉन्वेक्स मिरर। क्लियर। ये चार चीज़ों की अगर आपको जानकारी होगी तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाते। अब क्या बताइए यहाँ पे ए और बी के अंदर जो डिवाइस थी, optical instrument था, क्या वो मिरर हो सकते थे? नहीं, क्योंकि मिरर के केस में आप देख पा रहे हैं लाइट दूसरी तरफ तो जाती ही नहीं है। लाइट जिस मीडियम में इंसिडेंट लाइट आएगी उसी मीडियम में लाइट रिफ्रैक्ट होने के बाद वापस आती है रियल में। तो यहाँ पे देखो ये रियल लाइटें थी, यहाँ पे डॉटेड लाइटें नहीं दिखाई गई हैं। इट मीन्स ए और बी मिरर नहीं हो सकते थे, इस वजह से मैंने यहाँ पे इतना चीज़ समझा। ए और बी में जो optical instrument होगा वो तो मिरर नहीं हो सकता, क्योंकि मिरर के केस में लाइट दूसरे मीडियम में रियल में जाता नहीं है, उसको आपको इमेजनरी लाइट बढ़ा के आप इमेज बनाते हैं, बट रियल में नहीं जाता है। तो ए और बी मिरर नहीं हो सकता, तो इस ऑप्शन में जहाँ भी मिरर आएगा वो गलत हो जाएगा। चलते हैं ऑप्शन पढ़ते हैं। ऑप्शन ए में कह रहा है कि in A the incident rays are diverging rays after refraction so lens is concave. बिल्कुल सही बात है। ए में देखो अगर लेंस को हम कॉन्केव रखेंगे, हमारा कॉन्केव लेंस होगा, तभी तो देखो after the no refraction light देखो डाइवर्ज हो रही है, लाइट देखो क्या हो रही है, डाइवर्ज हो रही है। तो यही तो कह रहा है in incident rays are diverge after refraction so lens is concave. दो इंसिडेंट रे थी देखो आफ्टर द रिफ्लेक्शन क्या हो रही है, डाइवर्ज हो रही है। ये कौन सा लेंस करता है हमारे पास, देखो कॉन्केव लेंस करता है। इट मीन्स ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का तो अभी तो करेक्ट आंसर आ रहा है, सिंगल चॉइस है, इट मीन्स ऑप्शन वन ही सही होगा। ऑप्शन टू भी पढ़ते हैं। In B the incident rays are converged after coming out of the box so mirror is convex. यहाँ पे देखो जल्दबाजी में हम कहते हैं हाँ कन्वेक्स तो हो रहा है, कन्वर्ज हो रही है, तो वो मिरर कन्वर्ज, जो कॉन्वेक्स मिरर होता है वो हमारा गलत हो गया, मिरर तो पहली बात होगा नहीं, और कॉन्वेक्स मिरर कन्वर्जिंग मिरर होता नहीं, वो डाइवर्जिंग मिरर होता है। क्लियर। और मिरर तो होना ही नहीं था क्योंकि लाइट रियल में दूसरी तरफ जाती नहीं है। ऑप्शन नंबर थ्री देखो, in A the incident rays are diverged after coming out of the box so mirror is concave. Mirror जहां भी आएगा मिरर तो होगा ही नहीं, तो मिरर की वजह से गलत हो गया। उसके अलावा कुछ हमें सोचना ही नहीं था। फोर्थ ऑप्शन देखो, in the incident rays are converged after refraction so lens is concave. अब यहाँ पे लेंस आ गया तो लेंस के बारे में ऑप्शन अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। क्या कह रहा है, the incident rays in B, B में देखो the incident rays are converged after refraction so lens is concave. अब कॉन्केव लेंस थोड़ी ना कन्वर्जिंग होता है, कन्वर्जिंग तो कॉन्वेक्स लेंस होता है। अब देखो जो बी में है लाइट एक कन्वर्जिंग हो रही है, तो कन्वर्ज कौन सा लेंस करता है, कॉन्वेक्स लेंस करता है। यहाँ पे कह रहा है कॉन्केव लेंस, इसकी वजह से हमारे पास ये फोर्थ ऑप्शन हो गया गलत। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number one. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।